नमस्कार, VKBNews के खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। प्रदेश का राजनीतिक माहौल गर्म है। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को गिरफ्तार किया है, तो उप मुख्यमंत्री अजित पवार की भी मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। आयकर विभाग ने अजित पवार की तकरीबन 1000 करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त किया है। उधर नवाब मलिक ने कहा कि समीर वानखेड़े इतने ईमानदार अधिकारी है कि उनकी शर्ट सत्तर हजार रुपए की होती है। वे 2 लाख के जूते और 20 लाख की घड़ी पहनते हैं। उनकी बेल्ट और पैंट भी लाखों की होती है। तो नवाब मलिक द्वारा लगाए गए आरोपों पर देवेंद्र फडणवीस की पत्नी अमृता फडणवीस ने पलटवार किया है। नवाब मलिक का नाम न लेते हुए उन्होंने कहा कि आप मर्द हैं ना, फिर डायरेक्ट देवेंद्र जी को टारगेट करें, मुझे बीच में न लाए। इस बीच भाजपा नेता किरीट सोमैया का भी ताबड़तोड़ हमला जारी है। उन्होंने दावा किया है कि पवार परिवार के दामाद मोहन पाटिल का इस्तेमाल करते हुए करोड़ों रुपए का वित्तीय हेरफेर किया गया है। प्रदेश से जुड़ी 5 बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
महाराष्ट्र के पूर्व गृहमंत्री अनिल देशमुख को ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में गिरफ्तार कर लिया है। मंगलवार सुबह ईडी के अधिकारियों ने उनकी मेडिकल जांच के बाद उन्हें कोर्ट में पेश किया। फिलहाल इस सुनवाई के दौरान मीडिया को कोर्ट रूम अंदर जाने की इजाजत नहीं दी गई है। वसूली के आरोपी के कारण देशमुख को अप्रैल में इस्तीफा देना पड़ा था। ईडी की तरफ से पांच बार समन जारी किए जाने के बावजूद देशमुख पेश नहीं हुए थे। बाद में बॉम्बे हाईकोर्ट की तरफ से पिछले सप्ताह इन समनों को रद्द करने से इनकार करने के बाद वह एजेंसी के समक्ष पेश हुए थे। अनिल देशमुख से प्रवर्तन निदेशालय ने 12 घंटे की पूछताछ की। पूछताछ में ईडी को पूर्व मंत्री की तरफ से संतोषजनक जवाब नहीं मिला। इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इससे पहले वह अपने वकील के साथ दक्षिण मुंबई के बलार्ड एस्टेट इलाके में स्थित एजेंसी के कार्यालय में आए थे। अधिकारियों ने बताया था कि केंद्रीय जांच एजेंसी महाराष्ट्र पुलिस प्रतिष्ठान में 100 करोड़ रुपए की कथित रिश्वत एवं वसूली मामले में की जा रही आपराधिक जांच के संबंध में धन शोधन रोकथाम कानून के तहत राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के 71 वर्षीय नेता के बयान दर्ज कर रही है। उनकी गिरफ्तारी के बाद से महाराष्ट्र के राजनीतिक गलियारों में बयानबाजी तेज हो गई है। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजित पवार की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। आयकर विभाग ने अजित पवार की तकरीबन 1000 करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त किया है। पवार की यह संपत्तियां महाराष्ट्र, दिल्ली और गोवा में थी। जिन संपत्तियों को जब्त किया गया है उनमें से एक कोऑपरेटिव शुगर फैक्ट्री भी है। इनकम टैक्स विभाग ने यह कार्रवाई एक सौ चौरासी करोड़ रुपए की अघोषित आय की जानकारी सामने आने के बाद शुरू की थी।
जानकारी के मुताबिक प्रवर्तन निदेशालय भी अजित पवार के खिलाफ आयकर विभाग की कार्रवाई को आधार बनाते हुए मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत एक नया मामला दर्ज कर सकती है। इसका मतलब यह हुआ कि इनकम टैक्स के इस मामले को ईडी अपने हाथ में ले सकती है। ईडी सूत्रों के मुताबिक जल्द ही आयकर विभाग को औपचारिक रूप से एक खत भेजकर उसके द्वारा की गई कार्रवाई से संबंधित तमाम दस्तावेज और सबूतों के बारे में जानकारी मांगी जाएगी। बता दें कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बीते माह सात अक्टूबर को अजित पवार के सत्तर से ज़्यादा ठिकानों पर छापेमारी की थी। तब अजित पवार के बेटे पार्थ पवार के स्वामित्व वाली कंपनी अनंत मर्क्स प्राइवेट लिमिटेड से जुड़े लोगों और कई लोकेशन पर छापेमारी हुई थी। इस रेड में कई इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों और डॉक्यूमेंट्स को भी सीज किया गया था। इसी समय अजित पवार की दो बहनों की यहाँ भी छापेमारी हुई थी। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकारी समीर वानखेड़े पर महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने फिर से हमला बोला है। मलिक ने कहा कि समीर वानखेड़े इतने ईमानदार अधिकारी है कि उनकी शर्ट सत्तर हजार रुपए की होती है। वे दो लाख के जूते और बीस लाख की घड़ी पहनते हैं। उनकी बेल्ट और पैंट भी लाखों की होती है। जिस शर्ट को वो एक बार पहन ले उसे दोबारा नहीं पहनते। उन्होंने कहा कि अगर देश के सभी अफसर इसी तरह से ईमानदार हो जाए तो देश की सूरत ही बदल जाए। नवाब मलिक ने एक बार फिर से अपने आरोपों को दोहराते हुए कहा कि मैं आज भी इस बात पर कायम हूँ कि समीर वानखेड़े ने हजारों करोड़ रुपए की वसूली नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में रहते हुए की है। मुझे बोलने से रोका जाए, इसलिए मामले को अदालत में उठाया जा रहा है। हर बार सत्यमेव जयते कहकर भागने से काम नहीं चलेगा। दूसरी तरफ नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकारी समीर वानखेड़े ने कहा है कि नवाब मलिक बिना सिर पैर की बात कर रहे हैं। मलिक ने जो कुछ भी मेरे कपड़ों को लेकर कहा है वह महज अफवाह है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। मलिक को ज़्यादा दूर नहीं, बस अंधेरी स्थित लोखंडवाला मार्केट जाना चाहिए। वहाँ उन्हें सभी ब्रांड और उनके रेट मिल जाएंगे। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता नवाब मलिक द्वारा लगाए गए आरोपों पर विपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस की पत्नी अमृता फडणवीस ने जोरदार उत्तर दिया है। नवाब मलिक का नाम न लेते हुए कहा कि आप मर्द हैं ना, फिर डायरेक्ट देवेंद्र जी को टारगेट करें, मुझे बीच में न लाए। राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप में औरत को क्यों घसीटा जा रहा है? अमृता ने कहा कि यदि मेरे खिलाफ किसी ने तथ्यहीन आरोप लगाए तो मैं उसको नहीं छोड़ूंगी। हमारे परिवार के पास जमीन और चीनी कारखाना नहीं है, इसलिए हमारे खिलाफ व्यक्तिगत आरोप लगाए जा रहे हैं। मुंबई की चार नदियां नाले में तब्दील हो गई है। 25 सालों से मुंबई मनपा की सत्ता पर काबिज शिवसेना ने नदियों के लिए क्या किया? अमृता ने कहा कि रिवर मार्च संस्था ने नदियों के संरक्षण के उद्देश्य से गाना तैयार किया था। संस्था की ओर से जगदीप राणा को नियुक्त किया था, लेकिन उस समय राणा का कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं था। बता दें कि मलिक ने एक फोटो शेयर करते हुए यह सवाल उठाया है, आखिर बीजेपी और ड्रग पेडलर का क्या कनेक्शन है? फोटो में अमृता फडणवीस के साथ ड्रग पेडलर जयदीप चंदूलाल राणा दिखाई पड़ रहा है, जिसे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जून 2021 को गिरफ्तार किया था। फिलहाल यह जेल में है।
भाजपा नेता किरीट सोमैया का भी ताबड़तोड़ हमला जारी है। उन्होंने पवार परिवार पर करोड़ों रुपए के भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए दावा किया है कि पवार परिवार के दामाद मोहन पाटिल का इस्तेमाल करते हुए करोड़ों रुपए का वित्तीय हेरफेर किया है। पाटिल जरडेश्वर चीनी मिल के मालिकों में से एक है। सोमैया ने दावा किया है कि अजित पवार, उनकी पत्नी सुनेत्रा, बेटे पार्थ, मां आशाताई, बहन विजया पाटिल, जीजा मोहन पाटिल, एक और बहन नीता पाटिल के खातों में गड़बड़ी पाई गई है। सोमैया के मुताबिक पिछले 19 दिन से आयकर विभाग और ईडी छापेमारी और छानबीन जारी रखे हुए है। 1050 करोड़ रुपए के बेनामी संपत्ति का खुलासा हुआ है। साथ ही एक सौ चौरासी करोड़ रुपए की नकदी, गहने और दूसरे कागजात मिल चुके हैं। सोमैया के मुताबिक जरडेश्वर कारखाना, दौंड शक्कर कारखाना, Shri Ambalika sugar private limited के साथ दूसरी कंपनियों की आर्थिक लेन देन, साथ ही अजित पवार के दोस्त के परिवार और उनसे जुड़े समूहों की विभिन्न कंपनियों के साथ हेराफेरी का भी खुलासा हुआ है।
तीन लोकसभा और तीस विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजे से न सिर्फ ये पता चलेगा कि हवा का रुख किधर है, बल्कि नए सियासी समीकरण भी बनते दिखेंगे। एक तरह से मूड ऑफ नेशन पता चलेगा। देश में आज धनतेरस मनाया जा रहा है। बाजारों में खरीदारी के लिए हुजूम उमड़ा पड़ा है। बाजार का रुख पहचानते हुए लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने अब स्टार्टअप के माध्यम से चावल, आटा, सत्तू, मैदा और बेसन जैसे खाने की चीजें लॉन्च की हैं। उधर उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में अहिरौली गांव के चट्टी पर सुबह आठ बजे चाय की दुकान में ट्रक बेकाबू होकर घुस गया, जिससे कुचलकर छह लोगों की मौत हो गई। इस बीच संयुक्त किसान मोर्चा के नेता राकेश टिकैत ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में जनता भाजपा को वोट नहीं देगी, लेकिन जीत उसी की होगी। साथ ही कहा कि किसान आंदोलन और तेज होगा। उपलब्धियों से जुड़ी बड़ी खबर यह भी है कि बार्कलेज के सीईओ जे स्टेले की जगह सीएस वेंकट कृष्णन बैंक के सीईओ बनने जा रहे हैं। कहा जा सकता है कि दुनिया के कारोबारी जगत में भारतीयों का दबदबा लगातार बढ़ रहा है। देश भर की इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
तीन लोकसभा और तीस विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजे आज आ रहे हैं। नतीजों से न सिर्फ यह पता चलेगा कि हवा का रुख किधर है, बल्कि नए सियासी समीकरण भी बनते दिखेंगे। परिणामों को मूड ऑफ the nation के रूप में भी पेश किया जाएगा। अगर बीजेपी और उसके सहयोगी दल जीते तो उस केंद्र सरकार के पक्ष में आया जनादेश माना जाएगा और कहा जाएगा कि मोदी लहर अभी भी जारी है। लेकिन अगर कमजोर प्रदर्शन रहा तो विपक्ष इसे मोदी लहर के कमजोर पड़ने का एक स्पष्ट संदेश बताएगा। राजस्थान में भाजपा के गढ़ धरियावद में कांग्रेस ने जीत दर्ज की है। यहां अपने ही गढ़ में भाजपा तीसरे नंबर पर रही। इधर मध्य प्रदेश में खंडवा लोकसभा और जोबट विधानसभा सीट पर भाजपा को बड़ी बढ़त मिल गई है।
भाजपा कार्यकर्ताओं ने पार्टी को मिली बढ़त के बाद जश्न मनाना भी शुरू कर दिया है। पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस के खेमे में जश्न का माहौल है। बिहार के कुशेश्वर स्थान और तारापुर विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव में कांटे की टक्कर है। केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली से सात बार सांसद रहे मोहन डेलकर की पत्नी कलावती बाजी मारने की दहलीज पर है। राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव लगातार सुर्खियों में बने रहने की कोशिश करते हैं। सकारात्मक सोच यह है कि सियासत के साथ साथ वह व्यापार जगत में भी अपने पैर जमा रहे हैं। विरोधियों की सोच से इतर कुछ महीने पहले उन्होंने अपने माता पिता लालू प्रसाद और राबड़ी देवी के नाम पर एलआर अगरबत्ती का व्यापार शुरू किया था और बिहार के कई शहरों में इसका शोरूम खोला गया। लेकिन तेज प्रताप सिर्फ अगरबत्ती के व्यापार से ही संतुष्ट नहीं हुए, लिहाजा उन्होंने अब LR rice and multigrain private limited नाम से नया कारोबार शुरू किया है। इससे वह किसानों को लाभ पहुंचाना चाहते हैं। उनतीस अक्टूबर को तेज प्रताप ने अपने नए व्यापार के बारे में बकायदा ट्वीट भी किया था। उन्होंने लिखा कि अपना उपजाओ, अपना खाओ, अपना कमाओ, जय बिहार। जानकारी के अनुसार तेज प्रताप ने अपने इस नए स्टार्टअप के माध्यम से चावल, आटा, सत्तू, मैदा और बेसन जैसे खाने की चीजें लॉन्च की हैं। तेज प्रताप ने अपने इस नए कारोबार के बारे में वीडियो भी सोशल मीडिया पर शेयर किया है और बताया कि अपने इस नए स्टार्टअप के जरिए वह बिहार के किसानों को समृद्ध बनाने की पहल कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में सुबह सुबह रफ्तार का कहर नजर आया। मोहम्मदाबाद कोतवाली क्षेत्र के अहिरोली गांव की चट्टी पर सुबह आठ बजे चाय की दुकान में ट्रक बेकाबू होकर घुस गया, जिससे कुचलकर छह लोगों की मौत हो गई। इसके बाद ग्रामीणों ने चालक को पकड़कर जमकर पीटा। पुलिस ने किसी तरह चालक को ग्रामीणों से छुड़ाकर उपचार के लिए भेजा। बताया जा रहा है कि अहरोली गांव के बाहर चट्टी पर एक चाय की दुकान पर लोग बैठे हुए थे। सुबह आठ बजे भरोली की ओर से तेज रफ्तार अनियंत्रित ट्रक दुकान में जा घुसा। हादसे में जियनदासपुर गांव निवासी उमाशंकर यादव, गोलू यादव, वीरेंद्र राम, सत्येंद्र ठाकुर की मौके पर ही मौत हो गई। गंभीर रूप से घायल चंद्रमोहन राय और श्याम बिहारी सहित तीन लोगों को उपचार के लिए जिला अस्पताल लेकर परिवार गए। इलाज के दौरान अहरोली निवासी चंद्रमोहन राय और श्याम बिहारी कुशवाहा की भी मौत हो गई। नाराज ग्रामीणों ने चारों शवों को सड़क पर रखकर मुआवजे की मांग लेकर जाम लगा दिया। सूचना मिलते ही डीएम और एसपी घटनास्थल पर पहुंचकर ग्रामीणों को समझाने में जुटे रहे। संयुक्त किसान मोर्चा के नेता राकेश टिकैत अब भविष्यवाणी भी करने लगे हैं।
उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में जनता भाजपा को वोट नहीं देगी, लेकिन जीत उसकी ही होगी। सरकारी मशीनरी का गलत इस्तेमाल होगा, भाजपा दूसरे दलों के प्रत्याशियों को पर्चा दाखिल करने से रोकेगी और उनका नामांकन खारिज करा देगी। भाजपा जहां भी जाती है वहां लोगों को तोड़ने का काम करती है। यूपी में मुलायम सिंह यादव, बिहार में लालू यादव और हरियाणा में ओम प्रकाश चौटाला के परिवार को भाजपा ने ही तोड़ा है। किसान आंदोलन को लेकर कहा कि इसमें और तेजी आ सकती है। हम दीपावली के मौके पर भी बॉर्डर पर रहेंगे और यहीं दिए जलाएंगे। यदि बॉर्डर खुलते हैं तो फिर हम भी दिल्ली की ओर जाएंगे। मंडियां बंद हो गई हैं, ऐसे में हम सही दाम पर संसद में ही अपनी फसलों को बेचने की कोशिश करेंगे। सीमाओं को खोला जाएगा तो फिर सबसे पहले किसानों के ट्रैक्टर दिल्ली की ओर रवाना होंगे। सरकार ने किसानों से बातचीत के लिए कोई पहल नहीं की। इतिहास में यह याद रखा जाएगा कि यह सरकार ऐसी भी थी जिसने एक साल तक चले आंदोलन के बाद भी बात नहीं की। दुनिया के कारोबारी जगत में भारतीयों का दबदबा लगातार बढ़ रहा है। बार्कलेज के सीईओ जे स्टेले की जगह सीएस वेंकट कृष्णन बैंक के सीईओ बनने जा रहे हैं। बार्कलेज में सीएस वेंकट कृष्णन अब तक ग्लोबल मार्केट हेड थे। वेंकट ने इससे पहले बार्कलेज के चीफ रिस्क ऑफिसर के रूप में भी काम किया है। बार्कलेज बैंक से पहले वेंकट साल उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर 2016 तक जेपी मॉर्गन चेज में कई वरिष्ठ पद पर काम कर चुके हैं। एसेट मैनेजर कारोबार में टॉप पोस्ट पर काम करने के बाद वह करीब 200 अरब डॉलर की संपत्ति को चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के रूप में संभाल भी रहे थे। इसके साथ ही वह इन्वेस्टमेंट बैंकिंग और रिस्क जैसे मसले पर भी काम कर चुके हैं। वेंकट ने कहा कि वो बार्कलेज में बदलाव के लिए प्रतिबद्ध हैं और इस पर काम जारी रहेगा। भारत के नाम उपलब्धियों की अगर बात करें तो एडोब के शांतनु नारायण, बाटा के 126 साल के इतिहास में पहली बार संदीप कटारिया को ग्लोबल सीईओ बनाया गया है। अल्फाबेट के सुंदर पिचाई, माइक्रोसॉफ्ट के सत्या नाडेला, अजयपाल सिंह बग्गा मास्टर कार्ड के प्रेसिडेंट और सीईओ हैं, जबकि जयश्री उल्लाल एरिस्टा नेटवर्क्स की प्रेसिडेंट और सीईओ हैं। इसके साथ ही राजीव सूरी नोकिया के सीईओ हैं।
दुनिया भर में मची उथल-पुथल का दौर है, कहीं आतंकवाद का शोर है तो कहीं ताकत का जोर है। लेकिन इसी बीच जापान से जुड़ी एक खबर आज की सुर्खियों में बनी हुई है। जापान की राजकुमारी माको के वकील पति कोमुरो केई अमेरिका के New York state bar exam में फेल हो गए हैं। तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने पहली बार अंतरिक्ष में शिमला मिर्च की सब्जी पैदा करने में सफलता हासिल की है। इस बीच भारत के लिए अच्छी खबर यह है कि पंजाब को भारत से काटकर अलग देश बनाए जाने के लिए खालिस्तानियों की ओर से ब्रिटेन में कराए गए जनमत संग्रह की हवा निकल गई है। इसमें गिनती के लोग ही शामिल हुए।
दूसरी तरफ भारत में बने देसी कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन को ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने अप्रूव्ड टीकों की लिस्ट में शामिल किया है। उधर विश्लेषकों का मानना है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जिस तरह का बिखराव है उसे देखते ये संभावना कम हो जाती है कि अफगानिस्तान की मदद के लिए फिलहाल कोई वैश्विक सहमति बनेगी। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
जापान की राजकुमारी माको के वकील पति कोमुरो केई अमेरिका के New York state bar exam में फेल हो गए हैं। इस कपल की शादी के कुछ ही दिन बाद यह रिजल्ट आया है। केई ने कहा कि वह पढ़ाई जारी रखेंगे और फरवरी में फिर से एग्जाम देंगे। वहीं राजकुमारी माको ने ऐलान किया है कि वह आगे भी अपने पति की पढ़ाई का समर्थन करती रहेगी। माको ने हाल ही में अपने यूनिवर्सिटी के दोस्त कोमोरो केई से लव मैरिज की है। दोनों ने करीब आठ साल से साथ थे और काफ़ी मुसीबतों के बाद दोनों की शादी हुई है। माको और Kei Tokyo International Christian University में साथ पढ़ते थे। उन्होंने सितंबर 2017 में विवाह की घोषणा की थी, लेकिन उसके दो महीनों बाद कोमुरो की मां से जुड़ा एक वित्तीय विवाद सामने आने के कारण शादी को टाल दिया गया था। हालांकि अभी यह स्पष्ट नहीं है कि क्या विवाद पूरी तरह से हल हो गया है या नहीं। तीस वर्षीय कोमुरो 2018 में कानून की पढ़ाई करने के लिए न्यूयॉर्क गए थे और पिछले महीने ही जापान लौटे थे। अभी यह कपल एक बेडरूम के घर में रह रहा है, पर दोनों अपार्टमेंट में जाने पर विचार कर रहे हैं और भविष्य में उनके अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में बसने की योजना है। केई न्यूयॉर्क में एक लॉ फर्म में वकील के रूप में काम करते हैं। माना जा रहा है कि माको भी न्यूयॉर्क में जॉब करेंगी। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने पहली बार अंतरिक्ष में शिमला मिर्च की सब्जी पैदा करने में सफलता हासिल की है। नासा ने ऐलान किया है कि इस शिमला मिर्च को प्लांट हैबिटेट जीरो फोर में पैदा किया गया है। इस शिमला मिर्च को वहां मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों ने एक शानदार डिश में बदल डाला और उसका आनंद लिया। नासा ने बयान जारी करके कहा, इस जांच में सूक्ष्म जीवी विश्लेषण किया गया ताकि अंतरिक्ष में प्लांट के जीवाणुओं के साथ संबंध के बारे में अपनी समझ को और बेहतर बनाया जा सके। साथ ही उसके स्वाद, पोषक तत्व और बनावट की भी जांच की जा सके। शिमला मिर्च इस साल जुलाई महीने से ही विकसित हो रहे थे। ये शिमला मिर्च न्यू मैक्सिको के हैच वैली में पाए जाते हैं। नासा के मुताबिक यह शिमला मिर्च दक्षिणी न्यू मैक्सिको के सांडिया मिर्च और एक अन्य प्रजाति को मिलाकर तैयार किया गया है। स्पेस स्टेशन के ट्विटर अकाउंट ने इसे पौधों पर अब तक का सबसे चुनौतीपूर्ण प्रयोग करार दिया है। शिमला मिर्च को अन्य फसलों की तुलना में अंतरिक्ष में पैदा करना ज़्यादा मुश्किल माना जाता है। इसकी वजह यह है कि शिमला मिर्च को पैदा करना बहुत ही ज़्यादा समय लेने वाला है और विकास होने में भी टाइम लगता है। इससे पहले भी नासा अंतरिक्ष में चीनी पालक और अन्य फसलों को उगा चुकी है। पंजाब को भारत से काटकर अलग देश बनाए जाने के लिए खालिस्तानियों की ओर से ब्रिटेन में कराए गए जनमत संग्रह की हवा निकल गई। इसमें गिनती के लोग ही शामिल हुए। भारत में प्रतिबंधित आतंकी संगठन सिख फॉर जस्टिस की ओर से ब्रिटेन के विभिन्न हिस्सों से सिखों को लंदन लाया गया था ताकि वे कथित जनमत संग्रह में हिस्सा ले सके।
सिख फॉर जस्टिस ने दावा किया था कि इस जनमत संग्रह में 10 से बारह हजार लोगों ने हिस्सा लिया, लेकिन ब्रिटेन पर नज़र रखने वाले लोगों का कहना है कि केवल 100 से लेकर 150 लोग ही इसमें शामिल हुए। इस कथित जनमत संग्रह के बाद इसके आयोजकों और उनके पाकिस्तानी समर्थकों ने इसे सफल करार देने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी। सिख फॉर जस्टिस ने 18 साल के ऊपर की उम्र के सभी सिखों को जनमत संग्रह में हिस्सा लेने के लिए बुलाया था। यह मतदान वेस्टमिनिस्टर इलाके में किया गया। इस दौरान खालिस्तान के समर्थन में नारे लगाए गए। खालिस्तान समर्थक इस संस्था ने कहा कि इस कथित जनमत संग्रह में हिस्सा लेने के लिए 1500 से 1700 लोगों को लाया गया। लंदन में मौजूद विदेशी राजनयिकों का कहना है कि तीन खालिस्तान समर्थक गुरुद्वारों को छोड़कर किसी ने इस कथित जनमत संग्रह के लिए अपने प्लेटफॉर्म की अनुमति नहीं दी। भारत में बने देसी कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन को ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने अप्रूव्ड टीकों की लिस्ट में शामिल किया है। ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने यात्रा को लेकर बायोटेक की कोवैक्सीन और चीन की बीबीआईबीपी कोरवी को मान्यता प्रदान की है। हालांकि विश्व स्वास्थ्य संगठन से कोवैक्सीन को अभी तक हरी झंडी नहीं मिली है। वैश्विक संस्था का कहना है कि कुछ और जानकारी की जरूरत है, उसके आधार पर ही इस वैक्सीन के इस्तेमाल को लेकर मंजूरी दी जा सकती है। इससे पहले 26 अक्टूबर को विश्व स्वास्थ्य संगठन की मीटिंग थी, जिसमें कोवैक्सीन को मंजूरी दिए जाने की उम्मीद थी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अब 3 नवंबर को WHO की मीटिंग होने वाली है। इस मीटिंग में भारत बायोटेक के टीके कोवैक्सीन को मंजूरी मिल सकती है। फिलहाल सरकारी एजेंसी की मान्यता प्राप्त वैक्सीन की सूची में Comirnaty, Vaxzevria, Covishield, Spikevax, Janssen, CoronaVac के नाम शामिल है। यह मान्यता 12 वर्ष और उससे अधिक आयु के यात्रियों के लिए है जिन्हें कोवैक्सीन का टीका लगाया गया है। इसके अलावा उन 18 से 60 लोगों के लिए जिन्हें बीबीआईबीपी कोरवी का टीका लगाया गया है। अफगानिस्तान में मानवीय संकट पैदा हो रहा है। लोगों के पास खाने को अनाज नहीं है। अगर वहाँ और मानवीय संकट बढ़ता है तो न सिर्फ पड़ोसी देशों की परेशानी बढ़ेगी, बल्कि पश्चिमी देशों पर भी काफ़ी प्रेशर आएगा तथा आतंकवाद और शरणार्थियों की समस्या बढ़ेगी। इसे काबू में करने के लिए रूस, चीन, अमेरिका और पाकिस्तान के बीच एक मीटिंग हुई थी। फिर मॉस्को में मीटिंग हुई जिसमें भारत भी शामिल हुआ। 27 अक्टूबर को तेहरान में मीटिंग हुई और इसी महीने भारत में भी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की मीटिंग होनी है। पिछले कुछ समय से भारत का यही मानना रहा है कि अफगानिस्तान को मानवीय सहायता मिलनी चाहिए। हालांकि वह यह मदद तालिबान के जरिए नहीं करना चाहता है। उसका तर्क है कि मानवीय सहायता देने के लिए हमारे पास स्वायत्त तंत्र होना चाहिए। भारत ने यह बात पहले भी कही है कि तालिबान को योजना बनानी होगी और बताना होगा कि राहत सामग्री का वितरण वह कैसे करेगा। आने वाली बैठकों में तय हो सकता है कि किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय समुदाय अफगानिस्तान की मदद करेगा। पर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जिस तरह का बिखराव है उसे देखते हुए यह संभावना कम हो जाती है कि इसे लेकर कोई वैश्विक सहमति बनेगी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।